हेलो गाइज अन्या घर्सियो कॉनिची वा सवे दिखा नमस्ते वेलकम वेक्ट तो मैं चैनल वेलकम तो न्यू वीवर्स और सब्सक्राइबर्स इन थैंक यू फॉर वाचिंग मैं वीडियो और सब्सक्राइबिंग मैं चैनल अभी लॉस आफ अट्रेक्शन का नेस्ट अप ब्यूटिफूल है आई होब कि आप लोगों अच्छी लगेगी तब ज्यादा देरी ना करते हुए पार्ट वन की एक्स्पनेशन शुरू करते हैं पार्ट वन की सिर्वात में हम एक लड़के को देखते हैं जिर सोया हुआ था लेकिन वह जल्दी उठ जाता है और आफिस सिरीज का सेकेंड कारेक्टर है वो उससे कहता है उठो नहीं तो तुम लेट हो जाओगे और जब लीजुन की आग खुलती है तब हमें पता चलता है कि वो सपना देख रहा था जब घड़ी की तरब देखता है तो आफिस जाने के लिए लेट हो चुका था लेजुन जब अपना फोन चेक करता है तो देखता है उसका फोन बन था वो जल्दी से अपने फोन को चार्ज पर लगाता है और आफिस के लिए रेडी होने लगता है लेजुन पहले एक आइडल था लेकिन अब वो एक इंटर्न है और आज इसके काम का पहला देन है जब वो तयार हो रह ली थी जिसके लिए वो कब से ट्राय कर रहा था और अब वह एक आफिस वरकर बन चुका था जब वह बाहर जा रहा था तभी उसे याद आता है कि वह अपना फेवरेट परफ्यूम लगाना भूल गया है लेजन इसमेल्स को लेकर बहुत सेंसिटिव था उसे परफ्यूम क तरह के परफ्यूम रखा करता था चल्दी असलों हो ईकल पर जाता है याले अपने शान लेनी गया था लेकिन वहाँ की ऑनर उसे पहचान जाती है अपने 방ले उने करौाइक १साँ दो जो भी हो लेकिन तुम्हें अपने ब्रेटफास को स्किप नहीं करना चाहिए लीजिन कहता है ब्रदर कि आपने मुझे सच में इसलिए कॉल किया है कि मैंने अपना प्रॉपर मिल खाया है या नहीं जबकि इसने पहले तो आप मुझे पानी का एक सिप भी नहीं लेने देते लीजिन फिर एक मिल का पैकेट लेता है और काउंटर पर पेमेंट के लिए जाता है तभी उसे सौंगिन बताता है कि सब्वे की लाइन टूपर एक्सिडेंट हो गया है जिसकी वज़े से सारी सब्वे आज बंद कर दी गई है ये सुनकर लीजिन को शौक लगता है तभी कि लिए लिजिन से इसारे से चुप रहने को कहता है ताकि सौंगिन को पता नai चल जाए कि वह अभी वहीं हैTION चाहता है फई कियरा की पहले कि कैसे लेट हो चाहता हाक वो ते स्टेशन गया ही नहीं था पेमेंट करने के बाद वो जल्दी से बाहर आता है सौंगन इससे कहता है आफिस में मिलते है और कॉल रख देता है लेजिन फिर टैक्सी लेने जाता है और एक जगे पर जाकर खड़ा हो जाता है जहां पहले से एक लड़की खड़ी हुई थी और वो भी टैक्सी का वेट कर रही थी उस लड़की को लेजिन को देकर गुसा आता है क्योंकि वो उसके सामने खड़ा हो गया था तो वो उसके सामने जाकर खड़ी हो जाती है लेजन उससे कहता है सौरी लेकिन अगर तुम्हें बुरा ना लगे तो क्या मैं ये पहली टैक्सी ले सकता हूँ आज सच में मेरा बहुत इंपोर्टेंट डेहर मुझे जल्दी से जल्दी आफिस पहुसना है तो वो लड़की कहती है जिसका नام किम यॉंग था इसका काम इंपोर्टेंट नहीं होता है ली जून कहता है मैं समझता हूँ लेकिन दुसरे टैक्सी आ जाएगी न तुम उससे चली जाना किम यॉंग कहती है तुम्हिस दुसरी टैक्सी से क्यू नहीं चली जाते हो पता नहीं सुबह सुबह किस पागल परसन से मुझे डील करना पड़ा है ये सुनकर ली जुन कहता है मैं कोई पागल नहीं हूँ तभी वहाँ पे कार आकर खड़ी होती है वो कार चोई जुन की थी वो किम्यों को देखकर कहता है तुम यहाँ क्या कर रही हो किम योंग कहती है ब्रदर आप यहाँ क्या अपने एफिस जा रहे हैं चोई जूंग कहता है हाँ मेरा आफिस गंगनम में ही है अगर तुम वहाँ जा रही हो तो कार के अंदर बैठो मैं तुम्हें डॉप कर दूँगा किम्योंग फिर कार के अंदर बैठ जाती है ये देखकर लेजिन अचानक इसके विंडो के सामने आ जाता है और उन लोगों से कहता है क्या तुम लोग गंगनम जा रहे हो क्या तुम लोग मुझे वहां तक छोड़ सकते हो क्योंकि सच में आज मेरा बहुत इंपोर्टिन डे है और मुझे जल्दी से जल्दी वहां पहुँशना है किम्योंग उसे अचानक विंडो पर देखकर डर जाती है और उससे कहती है ये तुम क्या कर रहे हो क्या तुम कोई पागल हो वो यहीं सोचकर उसे देखता रह जाता है तभी अचानक किम्योंग उससे कहती है कार के अंदर बैठो फिर तीनों जा रहे थे तभी चोड़ जिन नोटीस करता है कि लीजुन कार के अंदर इधर अधर कुछ देख रहा था वो उससे पूसता है क्या तुम कुछ जून रहे हो लीजुन कहता है नहीं तो बस में तुम्हारी कार को देख रहा था तुम्हारी कार सच में बहुत अच्छी है तभी किम्योंग कहती है जब तुम किसी के कार के अंदर बैठे हुए तो तुम्हें चुपचाप सांती से बैठे रहना चाहिए ना कि उनकी चीजों को इस तरह तांच जाक करना चाहिए और स्निफ करना चाहिए ये बहुत ज़्यादा इरिटेटिंग है अचानक तभी लीजिन की नजर वहां रखे वेडिंग इंविटेशन पर जाती है जिससे लेवेंडर की बहुत स्वीट स्मेल आरी थी लीजिन उसे स्मेल करता है तो चोईजिन उससे कहता है इसकी खिस्वल फ्लावर की तरह है ना लीजिन कहता है हाँ यह लेवेंडर की फ्रेग्रेंस है जो मुझे बहुत पसंद है फिर सॉरी कहकर उस कार्ट को नीचे रख देता है जोईजिन कहता है मैंने रिसेंटली एक वेडिंग इन्मेटेशन रिसीप किया है और इसमें अरोमायल को इस्प्रे किया गया है और मुझे लगता है कि एक अच्छा आइडिया है किम्योंग कहती है ब्रदर आप सच में बहुत काइंड हो क्यों ना आप बस इस्टेशन के सारी पिजिन्स को उठा कर ले आओ आप एकी को क्यों लेकर जा रहे हो ऐसा कहकर वो लीजिन की तरफ देखती है चोई जुन कहता है लेवेंडर आपके माइंड को सांध करता है आप इसे रिलाक्स फिल करते हो यह स्ट्रेश और टेंसन को फ्री करने में यह बहुत हैल्फूल है यह सुनकर लीजिन कहता है इसलिए मुझे यह बहुत पसंद है तुम्हें तो सेंड्स के बारे में काफी नौलेज है उन दोनों की बाती सुनकर किम यॉंग कहती है कि आप दोनों पहले से एक दुसरे को जानते हो जो इस तरह बात कर रहे हो इस पर चोई जुन कहता है तुम्हें तो इससे अभी-भी मिली हो न तो उससे इतना roodly क्यों बात कर रही हो किम्योंग फिर ली जुन की तरफ देखती है और कहती है मुझे लगता है कि ये family year है इसका चेहरा जाना पैचाना लगता है ली जुन कहता है ऐसा नहीं हो सकता हम पहले नहीं मिले है चोई जुन फिर किम्योंग से कहता है कि उसे इस त वाली बिल्डिंग के पास उत्रेगा चॉय जुन कहता है मैं अलसो वहीं जा रहा हूं किम यॉंग से कहता है कि वह यहां से पैदल चली जाए तो किम यॉंग कहते है कि आज उसने रिल्स पहने हुए है इसलिए वह नहीं चल पाएगी चॉय जुन उसे नहीं होना चाहिए जो लोग ऐसे होते हैं वह रिवार्ड डिजर्फ करते हैं अपनी काइनेस के लिए बट लोग उनका गलत फायदा उठाते हैं अगर तुम भी ऐसे ही रहोगे तो लोग तुम्हारा भी एडवांटेज लेंगे फिर वह उस पैकेट पर अपना कॉंटेक्ट पार एक दूसरे की आँखों में देखते हैं लीजर्फ के बहुत करीब था जिससे वो उसकी पर्फिम की फ्रेग्रेंस को स्मेल कर सकता था वो कहता है यह स्मेल तो मुझे जानी पहचानी लगती है फिर वो उससे अलग हो जाता है उसके जाने के बाद चोईजन इसमाइल क चुका है और वो टाइम के बहुत पक्के है और अगर वो लेट हुआ तो डारेक्टर के सामने उसको फरस्ट इंप्रेशन बहुत बुरा पड़ेगा यह सब चोईजन भी सुन रहा था फिर एक लड़की लिप्ट से बाहर आती है और वो चोईजन को ग्रीट करती है तो साम चैनल चाँ ने खड़े लोग उन दोरों को ही देख रहे ती तुमने सच में आज मेरी बहुत की है पता नहीं तुम्हारा यह सान में कैसे चुका हूंगा च्रण कहता है क्या इसमें वह परसन भी सामीर जिसे तुम अभी फोन पर बात कर रहे थे लिजन कहता ए हां और यह भी मुझे उनी की वज़े से मिली है लीजिन कहता है वो मेरी सिब्लिंग्स जैसे है तो चोई जिन हसता है और कहता है तो तुम्हारा भाई जैसा है इवन उसने तुम्हें वैल्यूबल इंफरमेशन भी दी है कि आफिस में डारेक्टर हमीसा टाइम पर आ जाता है लीजिन कह साथ जाता है तो जाता है तो आफिस के सामने होते हैं उन दोनों को देकर और ऑफिस के सारे इंप्लॉई रह जाते हैं और चोई जिन इसके पास आकर कहता है अब तो तुम्हें पता चल गया है ना कि तुम अपने डारेक्टर से पहले कैसे आफिस आ सकते हो पर ली जिन को अभी विभिस्वास नहीं हो रहा था कि आखिरी सब क्या हो रहा है चोई जिन फिर सबी को गु ही नेस्ट सेन्ट में संग्यून ली जुन से कहता है तुम्हारा आज का पहला दिन बहुत चाउटिक रहा है तो मुझे तो फील हो到底 थोड़ा है जैसा जोड़ा है शुर है और तुम्म है सिप लोगों के नाम और उनके पॉजिशन को याद रखना है ली जुटं कहता है पर वो इस बात को लेकर परिशाण नहीं है वो इस बात को लेकर परिशाण है कि वो यहां फीट हो पाएगा या नहीं सांगई फिर उसे मैणेजिंग डारेक्टर की बारे में बताने लगता है और उसे बताता है कि वो यहां के नहीं बलकि यूवेस के है और उनका मेंड ब्रांच वही है लेकिन हमारी कमपनी के सेल्स बहुत डाउन हो रहे थे और कंडिशन अच्छी नहीं थी इसलिए नियू डारेक्टर को यहां पर अपॉइंट किया गया और जबसे यह नियू डारेक्टर यहां पर आए हैं हमारी कमपनी की सेल्स बढ़ गई है और हमारी टीम भी बहुत अच्छे से काम कर रही है यह बहुत ही टालेंटेड है इसलिए तम चिंता मत करो इन सब की आदब तुम्हें बहुत जल्दी हो जाएगी ली जून कहता है तब तो फिर सच में वह बहुत अच्छा इंसान है सौंग्यून कहता है हां वह ग्रेट है दैन उसे पूछता है वैसे तुम दोनों आज सुबह एक साथ कैसे आए तो ली जून उसे बताता है कि वह टैक्सी से आने की प्लानिंग कर रहा था पर उसे टैक्सी नहीं मिल रही में बात कर रहे लड़की कहती है हमारे इंटर्वियू के रिजर्ट हमारे प्रोजेक्ट के बेस पर डिपैंड करते हैं तो एक लड़का कहता है मुझे तो लगोंने कनेक्षन के बेस पर किशी को पहले हाय कर लिया है और हम ऐसे ही काम करवाना चाहते है यहां पर यह क्याता था दरनी जॉछन के उफ्ष जांठाए तो चैनल से कहता है अलिधन होगा और यह सुनकर दूधर करता है तो चैनल कहता है नइश्ल में since उसे काफी रिफ्रेसिंग और अलग है क्या तुमने कैफे में भी काम किया है क्या सच में कैट्स के लिए ऐसा कोई भी कैफे होता है तो लेजर उसे बताता है हाँ जहां पर कैट्स का ध्यान रखा जाता है और उन्हें खाना दिया जाता है दन उसे कहता है तुमने हमारी कंप करता है और fragrance के साथ उसे advice भी देता है इसलिए वो इस company में काम करने के लिए interested है जो perfume के fragrance पर ज्यादा focus करती है और यहीं ज्यादा important है जो जिन कहता है वो person कौन है क्या वो Mr. Songyun है उन्होंने ही तुम्हारा recommendation लेटर भी दिया था वो तुम्हारी सच में बहुत help करते हैं लीजुन कहता है हाँ मैं उनके लिए सच में बहुत ज्यादा को कहा था तो तुम वहां से भागी क्यों नहीं और तुमने अपने डिफेंड में उन लोगों को मारा क्यों नहीं क्या तुम हमेशा इसी तरह उन लोगों को तुम्हों करने के लिए लीजुन कहता है और अगर मैं तुम्हारे साथ नहीं रहा तो तुम क्या करोगे तुम्ह हमने तो pharmませ किया था कि हम दोनों हमेसा एक साथ रहेंगे तुम्हें याद कर ले किय إलया लेकी तभी चोई जूनसे ख़ग कर लेता है और कहते है टो फोल में he यहीं पर यह beautiful episode खत्म हो जाता है तो क्यासा लगा आपको यह explanation मुझे comment में जूर बताना अगर अब तक आप लोगो ने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज सस्क्राइब कर लेना और बैल आइकन को भी प्रेस कर लेना ओकी गैस थेंक्स वर वाचिंग दे वीडियो बबाई टिक किया